जय Guruji संगत जी, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सारी प्यारी संगत बहुत खुश होगी गुरुजी की मेहर से। मेरे चैनल का नाम है Gurujipa Blessings। बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो संगत जी, आज का जो satsang है वो शुरू करने से पहले आ, सब मंत्र जाप करते हैं। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपका बहुत बहुत शुक्राना, बहुत शुक्राना। तो संगत जी, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज का satsang मैं शुरू करती हूँ। संगत जी, कुछ टाइम पहले ना मेरे को ड्रीम आता है और मैं आपको बताती हूँ, ड्रीम में मैंने जो देखा वो मतलब मेरे लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग था। और जाहिर सी बात है कि अगर आप ड्रीम में कुछ ऐसा देख लेते हो तो जब आप सुबह उठते हो ना, थोड़े से आप वो हो जाते हो एकदम से कि ये क्या था मतलब ड्रीम में। बट जो भी था मैं आपको बताती हूँ गुरुजी ने मुझे ड्रीम में कैसे बचाया, मैं आपको सारा satsang बताती हूँ। तो संगत जी, ये कुछ महीनों पहले की बात है। तो वही है कि जैसे थक हार के ऑफिस से आने के बाद सारा काम ख़त्म किया, हम सो जाते हैं। उसके बाद फिर <coughs> मुझे <coughs> सॉरी संगत जी, मुझे एग्जैक्टली टाइम नहीं याद है कि ये satsang जो है ये कितने टाइम का है रात का, बट इतना पता है कि ये रात का मेरा सपना था। तो मैं आपको बताती हूँ कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। संगत जी, मैं सपने में देख रही हूँ कि जैसे मैं ना किसी एक घर में हूँ और गुरुजी भी वहाँ पर हैं। मुझे गुरुजी दिख रहे हैं, चोले में बैठे हैं। कौन से कलर का चोला है ये तो मैं संगत जी भूल चुकी हूँ, बट मुझे गुरुजी दिख रहे हैं। और अचानक से पता नहीं क्या होता है संगत जी कि आ, मैं ना तीसरी या चौथी मंजिल पे हूँ, जो जो घर बना हुआ है, मैं तीसरी या चौथी मंजिल पे बैठी हूँ। और वो जो तीसरी चौथी मंजिल जो घर है वो अचानक से गिर जाता है। मतलब जैसे पूरा मलबा आप देखते हैं ना कि आ, कोई मंजिल गिर रही है, ठीक है, कोई घर टूट रहा है या गिर रहा है, तो उस तरीके से संगत जी वो पूरा का पूरा जो है गिर जाता है। मतलब मैं आपको अगर सही बताऊं तो तो संगत जी मैं आ, सपने में ही देख रही हूँ कि वो गिर रही, पूरी बिल्डिंग गिर रही है, सब सामान इधर उधर हो रहा है, सब कुछ मिट्टी मिट्टी हो रही है, मलबा हो रहा है, लेकिन मुझे गुरुजी ने एकदम से मेरा एक हाथ पकड़ रखा है और उन्होंने मेरे को गिरने नहीं दिया सपने में। कुछ ऐसा था कि जैसे कहीं मैं सब कुछ गिर रहा है, मैं तीसरी चौथी मंजिल पे हूँ, वो भी टूट गई है सारी की सारी, ऊपर से नीचे मुझे ये चीज़ महसूस हो रही है कि ऊपर से लेके नीचे तक कुछ गिरता चला जा रहा है, ठीक है। लेकिन संगत जी मुझे बिल्कुल भी मतलब गुरुजी ने मेरे को सपने में ये दिखा है कि गुरुजी ने मेरा एक हाथ पकड़ रखा है, राइट हैंड है लेफ्ट हैंड है, मुझे नहीं एग्जैक्टली इस वक्त याद इतना, लेकिन वो जो था वो एक मेरा हाथ गुरुजी ने पकड़ रखा है। और आपको मैं ये भी बता दूं, जब गुरुजी ने मेरा हाथ पकड़ा और उसके थोड़ी देर के बाद ही गुरुजी ने कहीं बहुत आराम से ले जाके मेरे को बिठा दिया। सपने के अंदर ही ये सारी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। और मैं आ, मतलब जब मेरी आँख खुली संगत जी, तो मैंने कहा मतलब शुक्राना गुरुजी, आपका बहुत बहुत शुक्राना। मतलब गुरुजी ने एक तरह से वो कहते हैं ना कि गुरुजी जब भी मैं सपने में आता हूँ तो मैं हकीकत में आता हूँ, उसको ये मत समझना कि मैं तुम्हारे सपने में यूं ही आ गया हूँ। वो रियलिटी में आपके पास गुरुजी आते हैं। मेरे पास गुरुजी सच में आए थे और उन्होंने मेरी एक बहुत बड़ी समस्या टाल दी है। संगत जी मेरी बहुत बड़ी समस्या गुरुजी ने टाल दी है और मैं इतनी खुश हूँ इस चीज़ से। मैंने कहा गुरुजी पता नहीं मेरे साथ आने वाले टाइम में क्या होने वाला था, या अगले दिन ही मेरे को कुछ होने वाला था, या मैं कहीं गिरने वाली थी, या मेरे साथ क्या हो जाता, आपने मेरे को इतनी बड़ी प्रॉब्लम से बचा लिया। संगत जी ऐसे हैं हमारे गुरु का। आप ये देखिए कि मतलब मैं आपको जो बता रही हूँ, जो मैंने जहाँ तक सपना देख पाई हूँ मैं, कि मैं तीसरी चौथी मंजिल कोई छोटी बात नहीं होती। क्या पता संगत जी मैं हकीकत में कहीं से गिरने वाली हूँ, या मेरा एक्सीडेंट होने वाला होता बहुत बड़ा, या कुछ भी ऐसा हादसा होता। और गुरुजी ने मेरा एक हाथ पकड़ लिया कि मैं तुझे गिरने नहीं दूंगा। और जब सारा मलबा सब सारी बिल्डिंग गिर चुकी है तो गुरुजी ने मुझे बड़े प्यार से कहीं पे बिठा दिया, जैसे एक छोटे बच्चे को बिठा दिया जाता है कि तू अब यहाँ सेफ है, यहाँ बैठ जा तू बस। और जब मेरी आंख खुली ना संगत जी, मैं इतनी ज़्यादा मतलब मैं खुश भी बहुत थी। मैं आपको सच बताऊं, मैंने गुरुजी आपने अपने सपने में अपनी बच्ची को दर्शन दिए, आपने अपनी बेटी को सपने में दर्शन दिए गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना। मुझे पता नहीं कौन सी बड़ी मुसीबत से बचाया। मैंने गुरुजी से सच में नहीं पूछा संगत जी कि गुरुजी आपने मुझे किस चीज़ से बचाया, मैं नहीं जानती ना मैं जानना चाहती, बस मैं आपका शुक्राना करती हूँ, दिल से शुक्राना करती हूँ कि आपने मुझे बचाया, आपने अपनी बेटी की जान बचाई। पता नहीं मेरे साथ क्या हो जाता, आपने वो चीज़ टाल दी, आपने वो चीज़ हटा दी मेरे जीवन से। और मेरे पास जाने कितने ऐसे मैसेज मैसेज आते हैं टेलीपैथी के थ्रू, जिसमें गुरुजी मेरे को ये बताते हैं कि तुझे क्या पता तेरे कितने सारे कष्ट जो हैं वो मैंने टाल दिए, वो मैंने ख़त्म कर दिए, मैंने अपने ऊपर ले लिए। तो आपका बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा, आपका अनंतम शुक्राना। जितना जितना मैं सच कहती हूँ, दिल से कहती हूँ संगत जी, आज तो गुरुजी के लिए शुक्राना वर्ड भी छोटा पड़ जाता है। गुरुजी के खाली एक नहीं है, अनगिनत संगत है, अनगिनत सत्संग है संगत जी, बहुत सत्संग है। मतलब है कि सबके साथ होंगे, मैं मेरी बात नहीं कर रही, सबके साथ होंगे, मेरे साथ भी हैं और सबके साथ होंगे और सबके साथ होते भी होंगे। मैं मतलब आपको क्या बताऊं, अब मैं आपको पता है एक चीज़ और अच्छी सी बताती हूँ। मेरे साथ ना एक, एक तो मेरा ये सत्संग था कि मुझे किस तरीके से गुरुजी ने बचाया संगत जी, और गुरुजी का बहुत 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 शुक्राना, बहुत शुक्राना। अब मैं ना आपको एक बहुत प्यारी सी एक चीज़ बताती हूँ। अभी जो रिसेंटली हुआ क्या था, ये ना गोलगप्पे से जुड़ा हुआ है, एक क्यूट सा छोटा सा सत्संग आपको मैं बताती हूँ। अभी जस्ट थोड़े दिन पहले ना आ, मेरे घर के नीचे एक शॉप खुली है, ठीक है। तो वहाँ पे ना उन्होंने चाट पकौड़ी और ये गोलगप्पे और ये टिक्की वगैरह जो रखते हैं उसकी शॉप खोली है उन्होंने, ठीक है। तो मेरा अब लड़कियों का तो शौक़ होता है गोलगप्पे खाने का, आपको पता ही है। तो संगत जी मैंने वापसी आते हुए मैंने एक प्लेट गोलगप्पे का पूछा भैया से, मैंने कहा भैया कितने का प्लेट है गोलगप्पे का? तो उन्होंने कहा कि मैडम बीस रुपये का प्लेट है, तो उसमें आपको छः गोलगप्पे मिलेंगे। मैंने कहा अच्छा, तो ठीक है। मैंने कहा आप एक प्लेट पैक कर दीजिए। मन कर गया था, शाम का टाइम था, मैं घर ले आई। तो संगत जी जब मैं उसको खाने लगी ना, तो आप बिलीव करेंगे कि उस गोल उनमें से निकले आ, सात गोलगप्पे, सेवन। तो मैंने मैंने कहा अब ये, अब मैं आपको ये भी चीज़ बता दूं, बहुत से लोगों का माइंड में ये भी आता होगा कि हो सकता है भाई उसको पता ना चला उसने ऐसी दे दी हूँ, लेकिन मैं ये चीज़ सोचना नहीं चाहती ना, मतलब मैं अपना दिमाग लगाना नहीं चाहती संगत जी, मैं आपको सच बताऊं तो। मतलब है कि गुरु जी ने आ, कहने को तो ये छोटी सी, अगर कोई और सुनेगा तो शायद ये बहुत छोटी सी मामूली सी चीज़ लगेगी कि गोलगप्पे की कौन सी बड़ी बात हो गई, लेकिन गुरु जी के रज़ा में संगत जी, गुरु जी के जब चरणों में हम लोग आ जाते हैं, गुरु जी अपने से कनेक्ट कर लेते हैं। वो संगत जी गोलगप्पे हों चाहे पहाड़ जैसी कोई बड़ी चीज़ हो, गुरु जी की रज़ा में कोई चीज़ छोटी नहीं रह जाती। तो मैंने जब उन भैया से बोला, मैंने कहा भैया छः गोलगप्पे हैं तो आप मेरे को पैक कर दीजिए। तो मेरे, मैंने जब उसको ओपन किया, जो घर आके जो पैक वगैरह गोलगप्पे करके दिए थे, जब मैंने पैकेट ओपन किया तो संगत जी उसमें से सात गोलगप्पे निकले। सात का मतलब आपको पता ही है, सेवन नंबर गुरुजी का लकी नंबर है, उनका बर्थडे डेट है। तो इसलिए मैंने कहा जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, क्योंकि गुरुजी के ब्लेसिंग करने के तरीके बहुत तरीके के हैं, बहुत सारे हैं। पता नहीं इसमें उनकी क्या ब्लेसिंग छुपी होगी, ये गुरुजी को पता है, मुझे नहीं पता है। तो इसलिए जो गुरुजी की ऐसी मर्ज़ी वही हम सबकी मर्ज़ी, क्योंकि हम सब गुरुजी से बहुत प्यार करते हैं। तो इसलिए मैंने गुरुजी को बोला, मैंने गुरुजी आपने तो आज मुझे एक्स्ट्रा गोलगप्पा खिला दिया, सात गोलगप्पे खिला दिए, thank you so much so much so much मेरे गुरुपा, I love you बहुत सारा। मतलब इतना कि मुझे सच कहती हूँ संगत जी, मुझे अब गुरुजी के अलावा कुछ नज़र नहीं आता, मुझे गुरुजी के अलावा कोई नहीं चाहिए। मतलब है कि हम कई बार ना फिज़िकल फॉर्म में कुछ चीज़ें ऐसी मांगने लग जाते हैं कि, लेकिन फिर भी पता है क्या है, गुरुजी को पता है कि फ़िज़िकल फॉर्म में भी अगर अपने बच्चों को हमें कुछ देना है तो वो कब देना है, है ना संगत जी। तो ये सब चीज़ें गुरुजी को पता है कि उनको फ़िज़िकल फॉर्म में भी अगर हमको देना है तो कब देना है। तो वो तो गुरुजी जाने, मांगना है नहीं, गुरुजी को मानना है, जो कि दिल से मैं मानती हूँ, हम सबको मानना है, तो मांगना बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको ना एक छोटी सी चीज़ और बताती हूँ। अभी मैं कल ही ना आ, मैं बड़े मंदिर गुरुजी ने बुलाया था, तो मैं ऑफिस से डायरेक्ट निकल गई थी, ठीक है। तो वही है, जब हम ऑटो में छतरपुर के बाद जब हम ऑटो में बैठते हैं तो उसमें वो चार सवारी लेके चलते हैं भैया, ठीक है। तो मैंने बस गुरुजी को इतना बोला, मैंने कहा गुरुजी प्लीज़ ज़्यादा वेट मत कराना, ये आधा आधा घंटा वेट करते हैं, प्लीज़ मैं बस मैं मेरे जाते ही ना ऑटो चल जाए, कुछ ऐसा करना कि बस मैं ही सवारी हूँ और बाकी सब बैठे ही हूँ। तो आप बिलीव करेंगे संगत जी कि वाकई में ही जब वो भैया नीचे से बोलते हैं ना बड़े मंदिर बड़े मंदिर, मैंने कहा एक बोले एक सवारी, मैंने कहा हाँ भैया एक ही सवारी। तो मतलब है कि जैसे ही मैं गई तो वहाँ पे तीन लोग ऑलरेडी बैठे हुए थे। तो ऑलरेडी मतलब बस एक ही मैं, मतलब गुरुजी ने कहा कि ठीक है जा नीचे जा, देख तेरे लिए ऑटो रेडी कर रखा है। <laughs> कहा जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना। तो संगत जी मैं आपको एक और बात बताती हूँ। जब वो ऑटो में मेरे साथ जैसे साम आगे एक अंकल बैठे थे और साथ में मेरे दो आंटी बैठे थे। वो आंटी जो थे, एक आंटी तो शायद पहले भी आ चुकी थी, बहुत बार आ चुकी थी, उन, उन उनके बोलने से लग रहा था। और जो एक आंटी थी वो शायद पहली बार आ रही थी, जाने सेकंड टाइम, मुझे नहीं पता। बट उनमें से एक आंटी ने जो उनके साथी थी, वो दोनों एक साथ एक ही घर से आए थे शायद, या पता नहीं फ्रेंड्स हैं, don't know.
तो संगत जी वो बोल रहे थे, तो उन्होंने, उनमें से एक आंटी ने दूसरी आंटी को ये बोला कि गुरुजी से कभी कुछ मांगा है आपने, देते हैं वो। तो मेरे से ना पता नहीं रहा नहीं गया या गुरुजी ने ऑटोमेटिकली कहलवाया, अब वो ये मेरे से ना मतलब मेरे, मैंने बोल पड़ी। तो मैंने उनको बोला आंटी जी मैं माफ़ी चाहूँगी, मैं आपको बीच में ऐसे टोक रही हूँ। उन्होंने कहा लेकिन गुरुजी से मांगते नहीं हैं, गुरुजी को मानते हैं, आप उनसे कुछ भी मांगे नहीं आंटी जी, उनको मानिए। अगर आप मांगेंगे तो वो देंगे ज़रूर, वो मना नहीं करते। गुरुजी अपने बच्चों को कभी मना नहीं करते, वो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट देंगे, hundred and one percent, but वो चीज़ टेम्परेरी होगी और हमें चाहिए परमानेंट, जो हमें आगे चल के कोई दुख ना दे, कोई तकलीफ ना दे। तो गुरुजी को पता है हमारे लिए अच्छा क्या है, आप उनको मानिए, उनसे मांगिए मत, बिल्कुल भी मांगना नहीं है आपको। तो पता नहीं मैंने कैसे उनको बोल दिया, ब-, मतलब मेरे को, ब-, मतलब बाद में वो स्माइल भी पास कर रहे थे संगत जी, तो मैंने सोचा कि कहीं बुरा ना मान रहे हो कि ज़्यादा ही ज्ञानी बन रही है। आपको पता है आज के टाइम में लोग यही सोचते हैं, अगर हम भगवान के बारे में भी उनको कुछ सही बता रहे होते हैं ना संगत जी, तो भी लोग यही बोलते हैं अरे तो ज़्यादा ही ज्ञानी बन रहा है या बन रही है। तो <clears throat> उसके बाद भी पता है संगत जी ऐसी बहुत सी चीज़ें रही जो मतलब वो आपस में बातें कर रहे थे, मैं चुपचाप फिर सुन रही थी, मैंने कुछ नहीं बोला। मैंने गुरुजी वो ये आपके पास ही आ रहे हैं, मैं भी आपके पास ही आ रही हूँ, आपने हम सबको देखना है, मैं कौन होती हूँ इतना ज़्यादा ज्ञान देने वाली। मैंने अप-, मैंने गुरुजी से मन में ऐसे बोला, मैंने गुरुजी कोई नहीं, आप ही संभालिएगा आपकी संगत को, आप ही देखिएगा। तो बस मैंने इतना बोला उन आंटी को कि उनको, उनसे कुछ मांगिए नहीं, उनको मान लीजिए तो आपको अपने आप सब कुछ मिल जाएगा। तो ये मेरा आज का सत्संग था जो मैंने आपको सारी चीज़ें बताई, अ, संगत जी। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा सत्संग अच्छे लगता होगा, मेरे व्लॉग्स भी अच्छे लगते होंगे जो मैं व्लॉग्स अपने डालती हूँ। और, अ, बोलने में कभी कुछ गलती कर जाऊँ व्लॉग्स में भी या फिर इस सत्संग में भी गलती कर जाऊँ बोलने में, तो प्लीज़ मेरे को सच में तहे दिल से क्षमा मांगती हूँ, मुझे क्षमा कर दीजिएगा। मैं भी आपका एक परिवार हूँ, परिवार का हिस्सा हूँ। तो जय गुरु जी, आपके हर पल के लिए शुक्राना गुरु जी, हर पल का शुक्राना। तो आइए मंत्र जाप करते हैं संगत जी, मंत्र जाप से अब इसको समापन करते हैं। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपका बहुत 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 शुक्राना गुरुपा, आपका अनंतम शुक्राना, बहुत बहुत शुक्राना। जय गुरुजी, जय गुरुजी, गुरुजी जय गुरुजी। अ, संगत जी, अ, मेरे चैनल का नाम है Gurujipa Blessings। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। और क्या पता है मेरे सत्संग से किसी, ये सत्संग जो गुरुजी कहलवाते हैं इससे किसी को कुछ, अ, शब्द अपने जवाब मिल जाए कुछ सवालों के, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय गुरुजी, सब परिवार सब खुश रहें, आप स्वस्थ रहें। जय गुरुजी।